हेलो गाइज, I am Tamanna, welcome back to my channel आज मैं आप लोगों के साथ में बहुत जादा easy dessert की recipe share कर रही हूँ तो गाइज, mango जाने से पहले आप इस dessert को बना लें नहीं तो फिर पूरा असाल तो mango नहीं मिलने वाले और हम लोग dessert तो बहुत सारे बनाएंगे बट mango dessert नहीं बनाने पाएंगे क्योंकि mango को हम लोग बहुत जादा time तक store नहीं कर सकते हैं हाँ, उसे हम लोग चटनी बनाके या अचार की तरह store कर सकते हैं बट हम लोग अगर चाहें पूरे mango को store कर लें तो नहीं कर सकते हैं क्योंकि mango नहीं बहुत जल्दी खराब हो जाते हैं तो बस mango जाएं उसके पहले चलिए इस dessert को हम लोग बना लेते हैं तो बहुत जादा आसान dessert है जो आज मैं आप लोगों के साथ में share कर रही हूं बट इसका टेस्ट जो है न वह बहुत जादा बढ़िया है बहुत जादा delicious है अभी मैंने एक पैन लिया है पैन में मैं आड कर रही हूं वन टेबल स्पून गी तो गी आप अपने according ले सकते हैं जो आपको पसंद हो देसी गी या वनस्पती कोई भी आप ले सकते हैं गी जैसे ही गरम होता है तो उसमें मैं आड कर रही हूं ये सिवाई को सिवाई की रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ में कही तरह की शेयर की है आपने नहीं देखा तो फ्लीज चैनल को विजिट करें सिवाई को डालना है फ्लेम को medium to low कर देना है और इसे बहुत अच्छे से भूँज लेना है सिवाई को थोड़ा सा भूँज की अगर लेते हैं तो उसका टेस्ट बहुत ज़ादा enhance हो जाता है तो अभी आप देख रहे हैं सिवाई का color change हो गया है तो बस हमें ऐसा ही कुछ चाहिए अगर मैं तरना चाहूंगे कि flame को लोही रखे नहीं तो सिवाई हमारी जल जाएंगी और उसका flavor जो आएगा वो जला जला तो बस इसी stage पे इसमें आपको add कर देना है milk तो milk आपको इतना लेना है कि सिवाई हाफ से ज़ादा dip हो जाए डूट जाए उसमें तो जो बड़ा वाला coffee मगाता है न वो आपको full coffee मग लेना है और फिर अभी इसी stage पे हमें इसमें add करनी है sugar flame को मैंने अभी भी medium to low ही रखा है और sugar न आप अपने टेस्टे के according इसमें add करें जितना कि आपको मीठा कम या जादा पसंद हो तो मैंने इसमें sugar add कर दी अपने according sugar add करने के बाद मैं आपको इसे अच्छे से mix कर देना है जिससे की sugar न मिल्क के अंदर perfect resolve हो जाए तो अभी आप देख रहे हैं यह perfect resolve हो चुकी अभी इधर मैंने एक bowl लिया है और bowl में मैं milk add कर रही हूँ milk जो है न वो room temperature का है तो बस आप अपने according milk ले ले वैसे इसमें ज़्यादा milk की ज़रूरत नहीं होती है 4 से 5 छोटे वाले जो चमच होते हैं बस उतना ही आपको लेना है और साथी साथ मैं इसमें add कर रही हूँ 2 spoon milk powder milk powder आप सभी लोग जानते हैं कि ठीकने इसको adjust करने के लिए add किया जाता है milk powder को डालके आपको उसकी perfect mixing कर देनी है अगर perfect mixing नहीं हुई तो इसमें lumps आ सकते हैं और हमें इस milk को lumps से free करना है तो इसे अच्छे से 1-2 मिनट में ये perfect mix हो जाएगा इधर हमारी सिवही जो है न वो अच्छे से cook हो चुकी है तो बस इसे stage पे हमें milk powder add कर देना है flame को medium कर देना है और अच्छे से mix कर देना है तो बस एक से 1-2 मिनट इससे जादा हमें cook करने की ज़रुरत नहीं है तो अभी आप ये देख रहे हैं perfect cook हो चुकी है इसकी thickness भी जैसी हमें चाहिए ये perfect है न जादा जादा गाड़ी है और ना ही जादा पतली है अभी इधर ये mango pulp लिया है मैंने तो मैंने एक mango लिया था जिसका ये pulp ले लिया है इसे mixi में डालना है और डालके mixi के pot में grind कर लेना है तो ये देखिए ये काफी ठीक हो गया है तो इसी stage पर इसमे add कर देना है milk milk का आप कोई भी ले सकते हैं फ्रीज का रखा हुआ हो या room temperature का ये half cup milk के था milk डालने के बाद मैंने इसे grind कर लिया है और अभी मैं एक bowl में इसे transfer कर रही हूँ तो ये वही bowl है जिसमें की milk powder mix किया था तो मैंने अच्छे से इसका pulp निकाल के और इसे एक बार थोड़ा सा mix कर लिया है और ये देखिए इधर हमारी जो सिमयी ना वो भी ठंडी हो चुकी है तो चलिए अभी इसे हम लोग कर लेते हैं dish out एक bowl ले लेना है जो भी serving bowl आप लेना चाह रहे हो ना वो serving bowl आप ले ले और उसमें आपको one layer add करनी है सिमयी की जो first layer हमारी है वो सिमयी की और second जो होगी वो होगी mango puree की ये जो mango puree की बनाईए ना इसे अच्छे से spoon की help से spread करते हुए हमें सिमयी के उपर डाल देना है तो इसे अच्छे से डालना है और डाल के इस type से थोड़ा सा फैला देना है अच्छे अब जो हमारी third layer होगी वो वापिस से सिमयी की होगी तो फिर से हमें सिमयी को लेना है और इसके उपर इस type से spread कर देना है फैला देना है fourth layer फिर हमारी जो होगी वो होगी mango puree की तो इसी तरह से आप जितनी quantity में बना रहे हो उसके according आपको layer पे layer बनानी है तो बस इसी type से आपको step by step layer बनाते जाना है तो आपको जितनी भी quantity में बनाना हो कम या ज़ादा तो बस इसी type से आपको सारी layer इस पे बना लेनी है और जब ये सारी layer बन जाएंगे इस type से तो फिर इसे आपको थोड़ा सा garnishing करना है तो garnishing के लिए आप चाहें तो कुछ dry fruits ले लें almonds हैं, cashew हैं, coconut powder है basicated coconut powder ये आप ले सकते हैं ये आप अपने according कोई भी dry fruits ले सकते हैं मैं जो हूँ, तो आज dry fruits नहीं ले रही हूँ मैं ले रही हूँ, pom granite ये ना, look तो देते ही अच्छा है काफी healthy भी होता है तो आप इसे अपने according, जिस type से चाहें वैसे garnishing कर सकते हैं तो मैंने थोड़े से sprinkle कर दिया है थोड़े से साइड में लगा दिया है तो आप देख सकते हैं इसे इसका look ना बहुत ज़्यादा खुबसूरात आया है बहुत जबज़स्ता आया है तो आज की ये simple सी आसान सी जटपट बनने वाली recipe कैसी लगी आई होप कि आप लोगों को पसंद आई हो पसंद आई हो तो family and friends के साथ ज़रूर शेयर करिएगा और चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया हो तो जल्दी से कर लीजिया और कर लिया है तो thank you so much पलाइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा इसके मेरे आने वाली वीडियो की notification आप लोगों तक पहुँचाए ओके गाइस बाई